कि आसकता है ऐसा है कि तो उदरती है हमारा च्छेत्र जो है ट्राइबल एरिया है जाड़ी जन जंगल हमारा ऐसा च्छेत्र है जहां पर की बहुत खित्राई हुए आवादी है जंगल पहाड ज्यादा है तुरू से ही आप देखें होंगे कि जितने भी देव आए पूरे देश की तुलना में हमारा ये च्छेत्र जो है बहुत धत्तर तुरक्षित रहा है यहाँ पर जो है पॉलिटिवीटी हमारी जो है उस रफ्तार में नहीं रही जैसे कि पूरे देश में जारखन की जो चोटा नावपूर एरिया में जितनी पॉलिटिवीटी रहती है जितने भी हमारे हां संक्रमित हुदे है हमारा गुड़ लग है हमारी किसमत अच्छी है तीवे साथ दिन आट दिन में रिकावर कर जा रहे हैं अभी तक किसी को भी हमको हमारे डिसी एच में भरती करने की जौरत नहीं है बाइट केसे जो हैं को शायत है हमारे सिट्या में और अब गौर्वर्मेंट की गाइडलाइन असी आगी है जिसमें की अगर कोई आदमी होम आइसूलेशन की लिप प्रेट करता है तो हम लोग होम आइसूलेशन की परमीशन दे दे रही हैं साथ दिन के बाद उसको जाज कराने की जोरत भी नहीं है कराते हैं तो बहुत अच्छी बात है गाइडलाइन की हिसाब से हम उसको अलड़ी साथ दिन आठ दिन में निगटिव माल लेते हैं तो इस हिसाब से हम देखते हैं तो हमारे जो रिकावरी डेट बहुत अच्छी ह कोई भी संक्रमन का ऐसा केस नहीं जिसको कि हमको भेंट्लेटर पर रखने की जौरत पड़ी है या औक्सिजन पर रखना पड़ा हो तो यह अच्छी चीज़ें है जो पॉलिटिवेटी हमको दिखाई पड़ रही है और जिनों की तुलना में हम लोग थोड़ा सिफर हैं वेक इस्टिमेशन का जो प्रसीडियूर है उसमें एक होता है कि एक्वली जो वोटरलिस्ट के अधार पर जो एस्टिमेटेड है पॉपलेशन की हिसाब से वो टार्गेट पॉपलेशन दूसरा एलेक्टरल आकड़ा है इसमें बहुत सारे लोग जो की जिनका डेथ हो चुका है जो हैं ही नहीं तो उस हिसाब से पॉपलेशन में रखकाम है जो डाटा जो है गौवर्मेंट के तरफ से गाटनाइन आई है पर परशाशन की तरफ से यो बहुत सारे लोग लगे होएं तिसरा है कि माईग्रेंट बहुत सारे हैं हिसाब हो पर या तो यह से करेंगे कि माइगरेंट जो हमारे गुड़ा जिला को छोड़कर चले गए उसमेंसे बहुत सारे लोग यह वैकिन लिये वहें और बहुत सारे नहीं भी लिये हुए लेकिन वो हमारे हैं ही नहीं तो हमारा vaccination उस पर तो दे भी नहीं सकते हैं उस हिसाब से गर जोड़ हटाव किया जाए तो हमारा achievement जो है हम 95% पहुन गया है और अगर उसको छोड़ दिया जाए कि नहीं साब आपका जो जन संक्या है estimated population की हिसाब से तो अगर हम देखा जाए तो हम थोड़ा कम है लेकिन government की guideline जैसे मिली है हर जिले के लिए उस हिसाब से electoral और migrant को लेकर चलना है तो उस हिसाब से हमारा achievement जो है 95% पहुच चुका है और जो है बहुत जल्द जो है हम लोग और भी अखीब कर लेंगी जो 2-4-5% बचे हुए है उसे वैसे लोग है जो गरवती महलाएं है और जो ऐसे हैं जो गंबीर बिमारियों से हैं कि हम लेंगे ही नहीं और गरवती महलाएं भी है नहीं लेंगे तो ऐसे population को जो हम जवरस्ती दुदे नहीं सकते हैं तो ऐसा भी 3-4% population है तो इमान के चला जाए कि हम लोग 26 सारी जो हमारी मंखमंतरी का आहवान है कि पूरा राजी जो है 100% achievement हो जाना चाहिए हम लोग भी उ है सामिल होते भी नजर आ रहे हैं आगे तो किसमत बताएगी कल कर दिन